तो गाइस कुछ इस तरीके के बॉक्स पैकेजिंग के साथ हमारा ये माइक आ जाता है और यहाँ पे आप मॉडल नंबर इसका पढ़ सकते हो। लास्ट में जो एस लिखा हुआ रहता है इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो माइक है इसके अंदर में आपको एक पर्टिकुलर मैकेनिकल आर्म आपके साथ मिल जाएगा। तो जो भी maono की सीरीज़ आप बाई करते हो वहाँ पे जब एस आपको मिल जाएगा, इसका मतलब वो जो वेरिएंट है उसमें आपको अंदर में आपको डब्बे के अंदर में एक मैकेनिकल आर्म मिल जाएगा। पीछे की तरफ अगर बात करें तो यहाँ पे आप माइक के बाकी के टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस पढ़ सकते हो। जो डायफ्राम का साइज़ है वो कितना है, इसके अंदर में जो लगा हुआ है जो सेंसर जो कि आपकी आवाज़ को कैप्चर करेगा। और यहाँ पे आपको USB type A to type B का केबल आपको मिल जाता है। यहाँ पे कुछ और स्पेसिफिकेशंस आपको पढ़ना हो तो इसका एमआरपी जो है वो साढ़े पाँच हज़ार रुपये है, बट अभी मैंने जो सेल में बाई किया था तो ये मुझे अंडर थ्री थाउजेंड रुपीज़ में मिल गया था। तो ये माइक पर्टिकुलरली किनको बाई करना चाहिए और किनको अवॉइड करना चाहिए उसके बारे में हम लोग वीडियो के आगे बात करेंगे। फटाफट से पहले डब्बे को अनबॉक्स करके आपको सारे कंपोनेंट्स दिखा देता हूँ कि आपको डब्बे के अंदर में क्या क्या चीज़ें मिल जाती हैं। तो सबसे पहले आपको एक यूजर मैनुअल गाइड मिल जाएगा। Let me focus it. User manual का जो क्वालिटी है, जो पेपर वर्क है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा किया गया और ये आपको अलग अलग लैंग्वेजेस में मिल जाएगा। और गाइस ये रहा हमारा पॉप फिल्टर जो कि आपकी आवाज़ जो भी आप मुंह से कुछ बोलते हो तो उसकी हवा को ब्लॉक करने के लिए यूज़ किया गया और ये पूरा का पूरा मेटल से बना हुआ है। तो इसका जो साइज़ है वो आपके जो आपका डेस्क सेटअप रहेगा उसमें आपको थोड़ा सा प्रोफेशनल लुक देने का काम करेगा। अब देखो कंपनी ने जो कॉस्ट कटिंग किया वो कहाँ पे किया है। इसके पहले मैंने माइक जो मंगाया था एक maono का, वो साढ़े चार हज़ार रुपये का माइक था। तो उसके कंपेरिजन में इसका जो शॉक माउंट है ये प्लास्टिक का बना हुआ है, प्लस इसका साइज़ भी कम है और ये बहुत ज़्यादा ऐसे शॉक को एब्जॉर्ब करने का कैपेबिलिटी इसका उतना अच्छा नहीं। अब गाइस ये माइक स्टैंड का जो आप क्वालिटी देख रहे हो आपको साढ़े चार हज़ार पाँच हज़ार रुपये का जो आप माइक बाई करते हो उसमें भी आपको इसी तरीके का आपको स्टैंड मिल जाएगा। तो क्वालिटी इसका भी सिमिलर है काफ़ी हद तक। अब बात कर लेते हैं हमारे मेन स्टार के बारे में जो कि हमारा माइक। तो ये आपको मेटल और प्लास्टिक के कॉम्बिनेशन के साथ बनाया गया है। ये जो ग्रिल आप देख रहे हो ये पूरा का पूरा मेटल से बनाया गया है। आप टॉप में भी पूरा का पूरा मेटल बनाया गया है। ये जो आप साइड का फ्रेमिंग देख रहे हो ये पूरा का पूरा प्लास्टिक से बनाया गया है और इसमें आपको ऑडियो गेन का फैसिलिटी मिल जाता है। इसके पहले जो मैंने माइक का रिव्यू किया था तो उसमें आपको किसी भी तरीके का ऑडियो गेन का नॉब नहीं मिलता था, बट उसका जो पूरा कंस्ट्रक्शन था वो थोड़ा सा प्रीमियम लगता था, पूरा का पूरा मेटल बिल्ड क्वालिटी के साथ आता था। साउंड क्वालिटी मैंने इसका ऑलरेडी टेस्ट करके रख चुका हूँ। तो साउंड क्वालिटी वाइज अगर बात करें तो साउंड क्वालिटी आपको बिल्कुल ही टॉप नॉच मिल जाता है। जो साढ़े चार हज़ार पाँच हज़ार रुपये के माइक में आपको जो क्वालिटी मिलेगा बिल्कुल आपको सिमिलर टाइप का आपको एक्सपीरियंस इस पर्टिकुलर माइक में मिल जाएगा। अब गाइस इस माइक को रिटर्न करने का सबसे बड़ा रीज़न है इसका जो बिल्ड क्वालिटी, ये काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है और प्लास्टिक के कंस्ट्रक्शन के साथ आता है। इसके पहले जो मैंने माइक मंगाया था वो साढ़े चार हज़ार रुपये का माइक था, तो उसका जो बिल्ड क्वालिटी था इसके कंपैरिजन में ज़्यादा अच्छा था। लेकिन जिन लोगों को बिल्ड क्वालिटी से बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता और दो ढाई हज़ार रुपये अपना सेव करना चाहते हो तो डेफिनेटली आप लोग इस पर्टिकुलर माइक के साथ जा सकते हो। बिल्ड क्वालिटी इसकी बहुत ज़्यादा अच्छी है। मैं आपको इंस्टॉल करके दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं आपको इसका सैंपल भी सुना देता हूँ आगे की वीडियो में। तो गाइस फाइनली हमारे माइक का जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस था ये कंप्लीट हो चुका है और जो आपको आवाज़ सुनाई दे रहा है ये इस पर्टिकुलर माइक से अभी नहीं आ रहा है। अभी मेरे ये जो लाइव माइक मैंने यहाँ पर लगा के रखा है इस पर्टिकुलर माइक से ही आपको जो साउंड सुनाई दे रहा है। थोड़ी देर में हम लोग स्विच करते हैं, बट उससे पहले ये जान लेते हैं कि अगर आप एक ढाई हज़ार तीन हज़ार रुपये का माइक बाई कर रहे हो और एक साढ़े चार हज़ार पाँच हज़ार रुपये का जो माइक रहता है उन दोनों की क्वालिटी में कितना ज़्यादा पे कंपनी कहाँ कहाँ पे कॉस्ट कटिंग करती है। तो सबसे पहले ये जो केबल का लेंथ है, जो क्वालिटी है इसमें कंपनी ने थोड़ा सा कॉस्ट कटिंग किया, जो केबल का क्वालिटी है वो थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ है, थोड़ा सा लो ग्रेड का फील हो रहा है। इसके पहले जो मैंने Maono का au-a04 जो रिव्यू किया था उसकी जो केबल वगैरह का क्वालिटी था काफ़ी ज़्यादा अच्छा था। दूसरा ये जो शॉक माउंट आप देख रहे हो ये भी कुछ खास क्वालिटी का नहीं है, यहाँ पे भी कंपनी ने कॉस्ट कटिंग किया है। और तीसरा यहाँ पे जो आप ये माइक्रोफोन आप देख रहे हो इसका भी जो बिल्ड क्वालिटी है इसमें प्लास्टिक और मेटल को कॉम्बिनेशन बना के यूज़ किया गया ताकि कंपनी थोड़ा सा जो सेविंग कर पाए अपने और आपको एक अच्छा माइक आपके लिए डिलीवर कर पाए। दूसरा मुझे कौन ये लगा कि यहाँ पे जो माइक का ऑडियो गेन का जो नॉब है ये सेंटर में दिया गया। अगर ये थोड़ा लेफ्ट या राइट साइड में रहता तो ज़्यादा कंफर्टेबल रहता। अगर आपकी उंगलियाँ थोड़ी सी छोटी हैं तो बीच में आपके माइक के दौरान में यूज़ करते वक्त आ सकता है। और इसके पहले जो मैंने Maono का au-a04 वाला माइक रिव्यू किया था तो उसमें कोई भी ऑडियो गेन का फैसिलिटी नहीं था, बट इस वाले पर्टिकुलर माइक में आपको ऑडियो गेन का फैसिलिटी मिल जाता है। सो अगर आप बहुत ज़्यादा धीरे बोलते हो तो आप लोग ऑडियो गेन को हल्का सा बढ़ा सकते हो, बहुत ज़्यादा मत बढ़ा देना, नहीं तो उससे फिर क्या होगा कि बैकग्राउंड के नॉइज़ेस को बहुत ज़्यादा कैप्चर करेगा। मेरे रूम में अभी पंखा जो है वो तीन के स्पीड में चल रहा है। आप में से जो लोग भी बाई करने वाले होंगे, मेजोरिटी ऑडियंस ऐसी होंगी जिनके घर में एसी नहीं लगा होगा, तो मैं उन सिनारियोज़ को कंसिडर करते हुए चल रहा हूँ। और जो भी आप पूरा वीडियो अभी तक आपने देखा है सब में पंखा चल रहा था और जितना भी आप ऑडियो सैंपल सुन रहे हो ये सारा का सारा अनएडिटेड रॉ ऑडियो क्वालिटी आपको सुनाई देगा। और अभी हम लोग स्विच करने वाले हैं इस पर्टिकुलर माइक के साउंड क्वालिटी पे in four three two one.
So guys, अभी जो आपको ये ऑडियो सैंपल सुनाई दे रहा है ये इस पर्टिकुलर माइक्रोफोन के माइक से ही रिकॉर्ड हो रहा है और आप मुझे साउंड की क्वालिटी में टेस्ट करके बताना। वापस हम लोग स्विच करें हमारे लैब माइक पे।
सो गाइज, अभी जो आपको ये ऑडियो सैंपल सुनाई दे रहा है ये इस पर्टिकुलर लैब माइक के माइक से रिकॉर्ड हो रहा है और वापस से स्विच करते हैं हमारे इस पर्टिकुलर माइक पे।
तो गाइज़, अभी जो आपको ये ऑडियो सैंपल सुनाई दे रहा है ये इस पर्टिकुलर माइक्रोफोन के माइक से रिकॉर्ड हो रहा है और आप, मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इस पूरे सैंपल को किसी ईयरफोन लगा लो या फिर कोई हेडफोन लगा के सुनो ताकि आपको प्रॉपर क्लैरिटी पता चल पाए कि दोनों के एक, एक जो 400-500 रुपये का आप जो लैब माइक यूज़ करते हो और जो एक यूएसबी माइक आप यूज़ करते हो तो दोनों की साउंड क्वालिटी में वेरिएशंस कितना ज़्यादा आता है। वापस हम लोग स्विच कर रहे हैं हमारे लैब माइक पे।
तो गाइज़, अभी जो आप ये ऑडियो सैंपल सुन रहे हो ये मेरे लैब माइक से रिकॉर्ड हो रहा है। मैं थोड़ी देर के लिए शांत हो जाता हूँ ताकि आपको क्वालिटी पता चल पाए। वापस हम लोग स्विच करें इस पर्टिकुलर लैब माइक, इस पर्टिकुलर माइक्रोफोन के ऊपर में, ताकि आपको नॉइज़ वगैरह का भी आइडिया मिल जाए, पंखा जो है वो कितना नॉइज़ कैप्चर कर पा रहा है इसका।
तो गाइज आई होप कि आपको एक आइडिया मिल गया होगा कि जो नॉइज़ का सप्रेशन है वो किस किस तरीके से हैंडल कर लेता है। जो ऑडियो गेन का नॉब है वो मैंने न्यूट्रल पे ही रखा है। अगर आप बहुत ज़्यादा तेज़ अगर बोलना चाहते हो, लाइक अगर आपके घर में आसपास में थोड़ा सा नॉइज़ ज़्यादा रहता है तो आपको अपने माइक के पास में थोड़ा सा रहना पड़ेगा, लाइक चार इंच पाँच इंच के दूरी पर रहो, थोड़ा सा लाउड बोलो और ऑडियो गेन को हल्का सा कम रखना, बहुत ज़्यादा कम मत करना, हल्का सा कम करके रखना। उससे क्या होगा कि बैकग्राउंड के नॉइज़ को सप्रेशन करने में ये काफ़ी अच्छे तरीके से आपके लिए कारगर रहेगा। तो गाइस अब बात कर लेते हैं कि ये पर्टिकुलर माइक किन लोगों को बाय करना चाहिए और किन लोगों को अवॉइड करना चाहिए। तो जो लोग बजट जिनका बहुत ज़्यादा टाइट है, ढाई हज़ार से तीन हज़ार रुपये के बीच में एक अच्छे क्वालिटी का माइक बाई करना चाहता है, डेफिनेटली आप लोग इसके साथ जा सकते हो। साउंड की क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है।
आपको जो साढ़े चार हज़ार, पाँच हज़ार रुपये का जो आप माइक बाई करते हो, काफ़ी ज़्यादा आपको सिमिलर क्वालिटी आपको मिल जाएगा। अगर आपके पास कोई प्रोफेशनल सेटअप नहीं है तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपके साउंड की जो क्वालिटी में कितना ज़्यादा वेरिएशन आ रहा है। बिल्कुल भी निगलिजिबल आपको साउंड क्वालिटी में वेरिएशंस मिलेंगे। जहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ है वो थोड़ा बहुत मैन्युफैक्चरिंग का थोड़ा सा है, जो वहाँ पे कंपनी ने अपना कॉस्ट कटिंग किया है। मुझे पर्सनली मैं ऑलरेडी एक अच्छा माइक यूज़ कर चुका हूँ, तो उसके बाद ये मुझे एक थोड़ा सा डाउनग्रेड फील हो रहा है। और मैंने अपने स्टूडियो में जितने भी सेटअप के जो भी कंपोनेंट्स मैंने बाई किए हैं, कहीं पे भी मैंने क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। सब जगह पे मैंने अच्छे क्वालिटी के ही कंपोनेंट्स हमेशा अपने स्टूडियो के लिए बाई किया, ताकि मैं आप लोगों को एक बेहतर एक्सपीरियंस दे पाऊँ। सो इस पर्टिकुलर माइक को रिटर्न करने का सबसे बड़ा रीज़न ये कि जो बिल्ड क्वालिटी है वो थोड़ा सा मुझे कॉम्प्रोमाइज़ लगा। अगर इसका थोड़ा जो शॉक माउंट वगैरह भी रहता, अगर वो भी थोड़ा सा कंपनी अच्छी देती तो डेफिनेटली मैं इसको रखने का कंसिडर करता। बट स्टिल मैं चार हज़ार पाँच हज़ार रुपये तक मेरा बजट है, तो मैं अच्छे किसी ढंग के माइक पे ही स्विच करूँगा। और आप में से जो लोग इसको मोबाइल फ़ोन में कंसिडर करना चाहते हैं, मोबाइल फ़ोन में कनेक्ट करके, तो मैंने उस पर टेस्ट नहीं किया, मेरे पास कोई अडेप्टर नहीं है कि माइक में किस तरीके से, मोबाइल फ़ोन में आप किस तरीके से यूज़ कर पाओगे, तो मैंने उसका कोई भी टेस्टिंग नहीं किया है। इसके अलावा गाइस, जो लोग सिंगिंग के लिए माइक बाई करना चाहते हैं तो उन लोगों को मैं रिकमेंड करूँगा कि Maono का फेरी 903 करके एक माइक आता है, उसमें आपको ये पूरा मैकेनिकल आर्म नहीं मिलेगा, बट उसमें आपको एक टेबल टॉप आपको स्टैंड मिल जाता है, तो आप उसको कंसिडर कर सकते हो। अगर आपको यही पर्टिकुलर माइक आर्म इस तरीके चाहिए तो आपको ऑनलाइन में आप अलग से भी सेपरेटली बाई कर सकते हो, वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। उसमें आपको बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी मिल जाती है, जो डायफ्राम का साइज़ है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, और उसमें आपको लाइव मॉनिटरिंग का भी फीचर मिल जाता है। आप अपने किसी अच्छे से स्टूडियो हेडफोन आपके पास है तो उसमें आप कनेक्ट करके अपने जो भी आप गाना गा रहे हो, जो रिकॉर्ड करने की कोशिश कर रहे हो, उसके साउंड क्वालिटी को भी आप कैप्चर करके मॉनिटर भी कर सकते हो। तो ये माइक, ये जो पर्टिकुलर माइक है, ये मैं उन लोगों के लिए रिकमेंड करूँगा जो इनका गेमिंग चैनल है, या फिर जो लोग पॉडकास्ट करना चाहते हैं, या फिर जो लोग वॉइस ओवर के लिए एक अच्छा सा माइक ढूंढ रहे हैं। तो ढाई तीन हज़ार रुपये अगर आपका बजट है, इससे ज़्यादा अगर आप पुश नहीं कर सकते हो तो डेफिनेटली आप लोग इसको कंसिडर कर सकते हो। मेरा बजट साढ़े चार पाँच हज़ार रुपये तक है, तो इसके वजह से मैं इसको फ़िलहाल के लिए रिटर्न कर रहा हूँ। आप में से मेजोरिटी ऑडियंस का उतना बजट नहीं होगा। स्टिल मैं जो जो लोग पुश कर सकते हैं, Maono का A U zero A zero four, उसका भी मैं लिंक डालूँगा। जो लोग सिंगिंग के लिए लेना चाहते हैं उनके लिए फेरी के वाला भी मॉडल मैं डाल दूँगा। और जो लोग इसमें इंटरेस्टेड हैं, जिनका बजट थोड़ा कम है, तो इसका अगर मुझे लिंक मिल जाए तो मैं फ्लिपकार्ट पे ही अवेलेबल है, मुझे अमेज़ॉन पे इसका लिंक नहीं मिला तो मैं फ्लिपकार्ट वाला भी लिंक इसका डाल दूँगा, आप जाके चेकआउट कर लेना। तो आज के वीडियो में बस इतना ही था। होप करता हूँ कि आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला हो। चैनल पे नहीं आया हो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना। तब तक के लिए अपना ख्याल रखो। Bye bye and peace out.